एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन है कि JNU में डिप्राइवेशन पॉइंट कैसे कैलकुलेट करें। पॉलिटिकल साइंस और बाकी भी जो you know like programmes के स्टूडेंट्स होते हैं, थोड़ा सा उनका मैथ्स में प्रॉब्लम होता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि आप लोग डिप्राइवेशन पॉइंट कैलकुलेट करके आप हंड्रेड में से आपको कितने मार्क्स आएंगे उसको आप डिराइव कर सकते हैं। हाँ, एक चीज़ समझ लीजिएगा कि जो JNU अपना कट ऑफ निकालता है वो सौ में से निकालता है, और मैं भी अगर कट ऑफ का प्रेडिक्शन करूंगा तो मैं सौ में से ही कट ऑफ का प्रेडिक्शन करने वाला हूँ, ध्यान में रखिएगा। तो ये सौ में से ये जो मार्क्स मिले हुए हैं, ये मार्क्स को कैसे आपको कैलकुलेट करना है, आपको कितना बनेगा, ये हम देखने की कोशिश करेंगे। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो है बहुत ज़्यादा you know like optimist हो जा रहे हैं कि सर मेरे तो इतने मार्क्स आ गए। ऐसा नहीं होता, पहले समझ लीजिए बात कैसे है। सो पहले का हम लोग फीचर देखते हैं कि JNU में पहले क्या होता था। पहले जब सीयूईटी पीजी नहीं था तो JNU में हंड्रेड क्वेश्चन था, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का था, तो सौ मार्क्स यहाँ से मिलता था, राइट। अब साथ ही साथ क्या हुआ करता था कि साथ ही साथ आपके ट्वेल्व तक डिप्राइवेशन पॉइंट आपके मिल सकते थे, और एक डिप्राइवेशन पॉइंट को एक मार्क्स की तरह कंसिडर किया जाता था। एक डिप्राइवेशन पॉइंट कितना मार्क्स हो गया? एक मार्क्स हो गया। One marks is equal to one deprivation point. So this was the whole thing. आज मामला क्या है, आज हम समझते हैं। आज सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है और हर एक क्वेश्चन है चार नंबर का, तो तीन सौ नंबर का आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन हो गया, राइट। अब यहाँ पे आपको हर एक मार्क्स जो मिलेगा, अब यहाँ पे सेवेंटी फाइव क्वेश्चन हो गया, हर एक क्वेश्चन चार मार्क्स का हो गया। अब हर एक डिप्राइवेशन पॉइंट भी है ना, वो भी चार नंबर का हो गया। अगर आपको एक डिप्राइवेशन पॉइंट मिलता है तो आपको चार नंबर मिलते हैं कुल मिला के। बात समझ में आया? अब आप खुश मत हो जाइएगा कि अरे किसी को थ्री हंड्रेड फोर्टी एट मार्क्स आ जाएंगे क्या, ऐसे नहीं होता, परसेंट कैलकुलेट किया जाता है। मैं आगे आपको बताऊंगा, मैं टेक्निक बता रहा हूं कि आप अपने मार्क्स को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, तो चलिए पूरा पहले डिप्राइवेशन पॉइंट को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, फिर मैं फॉर्मूला बताऊंगा, फिर आप अपना कैलकुलेट कर लेंगे। ओके, अब आगे हम लोग चलते हैं। आगे में आपको क्या ध्यान में रखना है कि एग्जाम्पल के तौर पर कि आपने कहाँ से अपनी पढ़ाई की है उसको हम लोग देखने का कोशिश करेंगे। क्वार्टाइल वन के डिस्ट्रिक्ट से कि क्वार्टाइल टू के डिस्ट्रिक्ट से आपने कहाँ से अपनी पढ़ाई की। तो क्वार्टाइल वन की क्वार्टाइल टू, तो क्वार्टाइल वन के जो डिस्ट्रिक्ट हैं ये अति पिछड़े डिस्ट्रिक्ट हैं, और क्वार्टाइल टू के डिस्ट्रिक्ट हैं वो भी पिछड़े हैं पर उतने पिछड़े नहीं हैं। अब एक क्वार्टाइल वन क्वार्टाइल टू का जो डिस्ट्रिक्ट है इसका क्लासिफिकेशन दो हज़ार ग्यारह का जो सेंसस हुआ है उसके हिसाब से किया गया है। ओके, तो जो क्वार्टाइल वन और क्वार्टाइल टू के डिस्ट्रिक्ट से एडुकेशन ले रखा है ना, उसको क्वार्टाइल पॉइंट्स मिलते हैं, डिप्राइवेशन पॉइंट्स मिलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं पैदा हुआ था क्वार्टाइल वन डिस्ट्रिक्ट में, लेकिन मेरी पढ़ाई टेंथ क्लास की, ट्वेल्थ क्लास की, ग्रेजुएशन की सब नॉन क्वार्टाइल से पूरी हुई है ना। वो क्वार्टाइल वन में आता था ना क्वार्टाइल टू में, तो मुझे मार्क्स नहीं मिलेंगे, ध्यान रखिएगा। अगर आपने दिल्ली से अपनी पढ़ाई की है तो आपको काहे का मार्क्स मिलेगा। अगर आप बिहार के क्वार्टाइल वन डिस्ट्रिक्ट से भी बिलोंग करते हो, दिल्ली से पढ़ाई की, तो आपको क्वार्टाइल के मार्क्स नहीं मिलेंगे।
तो क्वार्टाइल वन और क्वार्टाइल टू के डिस्ट्रिक्ट का लिस्ट दिया हुआ है, आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि आपने टेंथ की पढ़ाई कहाँ से की, ट्वेल्थ की पढ़ाई कहाँ से की और ग्रेजुएशन की पढ़ाई कहाँ से की, वो आ रहे हैं क्या क्वार्टाइल डिस्ट्रिक्ट में। ओके, ये स्टेट वाइज है। आगे आप जो है वीडियो पॉज करके बिहार का देख सकते हैं, छत्तीसगढ़, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, उड़ीसा, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, पहला वाला कॉलम क्वार्टाइल वन, दूसरा वाला क्वार्टाइल टू, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल। कंप्लीट हो गया। आपको मालूम लग गया होगा कि आपने कहाँ से अपनी पढ़ाई की है। मैं पीजी के लिए बता रहा हूँ अभी, पीजी प्रोग्राम्स के लिए। तो इसमें कैसे मार्क्स कैलकुलेट करेंगे उसको समझने की कोशिश करते हैं, राइट, पीजी प्रोग्राम्स के लिए। तो यहाँ पे अगर आपने, आपको एमए में एडमिशन लेना है, एमएससी में अगर एडमिशन लेना है तो कैसे काम होगा मैं बता रहा हूँ। तो अगर आपने अपना क्वार्टाइल वन डिस्ट्रिक्ट से टेंथ की पढ़ाई की और क्वार्टाइल टू डिस्ट्रिक्ट से ट्वेल्थ की पढ़ाई की, या फिर अदर वे अराउंड, अगर आपने क्वार्टाइल टू डिस्ट्रिक्ट से टेंथ की पढ़ाई की और आपने क्वार्टाइल वन डिस्ट्रिक्ट से ट्वेल्थ की पढ़ाई की, अगर आपने टेंथ या ट्वेल्थ में से कहीं भी क्वार्टाइल वन से किया है और एक कोई क्वार्टाइल टू से किया है तो आपको क्वार्टाइल वन का बेनिफिट मिलेगा, ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे क्वार्टाइल वन के डिस्ट्रिक्ट्स के मार्क्स लिखे हुए हैं क्योंकि क्वार्टाइल वन का डिस्ट्रिक्ट अति पिछड़ा है, इसीलिए यहाँ पे ज्यादा मार्क्स मिलते हैं। तो अगर आपने क्वार्टाइल वन से कुछ भी एक किया टेंथ या ट्वेल्थ और बाकी क्वार्टाइल टू से कर रखा है टेंथ या ट्वेल्थ में से कुछ, तो आपको क्वार्टाइल वन का बेनिफिट मिलेगा और आपको तीन मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा। ये बाकी यूजी के लिए लिखा हुआ है, राइट, यूजी के लिए लिखा हुआ है, यूजी पर भी सेम लागू होगा। तो यहाँ पे आपको टोटल तीन मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ का तीन डिप्राइवेशन पॉइंट ना, अब आज का कितना हो गया, आज का इसको चार से मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेल्व मार्क्स हो गया सीयूईटी पीजी के पैटर्न में, क्योंकि अगर आपका एक क्वेश्चन सही होता तो आपको आज चार मार्क्स मिलते, और यहाँ ये तीन डिप्राइवेशन पॉइंट मतलब आपके तीन एक्स्ट्रा क्वेश्चन करेक्ट हो गए, आप ऐसा मान के चलो, राइट। अब अगर मान लीजिए आपने दोनों ही टेंथ ट्वेल्थ अपनी क्वार्टाइल टू डिस्ट्रिक्ट से की है, राइट, क्वार्टाइल टू से टेंथ भी है ट्वेल्थ भी है, तो क्या होगा, तो क्वार्टाइल टू से टेंथ और ट्वेल्थ दोनों करने के लिए आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, आपको यहाँ से क्वार्टाइल टू के बेनिफिट मिलेंगे, ध्यान में रखिएगा कितने मार्क्स मिलेंगे, क्वार्टाइल टू के बेनिफिट मिलेंगे, सिर्फ दो मार्क्स आपको दिए जाएंगे। मतलब आज के अगर हिसाब से देखेंगे तो ये आठ मार्क्स के बराबर हो जाएगा। सीयूईटी पीजी के पैटर्न में जितना आता है उसको चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ओके, टेंथ और ट्वेल्थ। अब यहाँ पे अगर, सॉरी मैंने एक गलत बता दिया, यूजी के लिए, लाइक यूजी में अगर आप एडमिशन लेंगे तो यूजी में तो आप एडमिशन ही ले रहे हैं, तो यहाँ पे आपको यूजी वाले बच्चों के लिए टेंथ ट्वेल्थ में इतने क्वार्टाइल के पॉइंट्स मिल सकते हैं, ध्यान में रखिएगा। पीजी में जो एडमिशन ले रहा है और क्वार्टाइल वन के डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है जिसने क्वार्टाइल वन के डिस्ट्रिक्ट से अपना यूजी का पढ़ाई किया, मतलब ग्रेजुएशन किया, तो उसको तीन नंबर और ज्यादा मिलेंगे। और तीन नंबर और ज्यादा मिलना, तीन डिप्राइवेशन पॉइंट मिलना, मतलब बारह नंबर और ज्यादा मिल गया यहाँ पे। बात समझ में आया? फिर से रिपीट करता हूँ, पीजी में एडमिशन के लिए हम चीज़ों को देख रहे हैं। पीजी में एडमिशन अगर आप लेने जा रहे हैं तो एकदम नेचुरल बात है कि आपने टेंथ ट्वेल्थ की पढ़ाई की, आपने अपने यूजी को भी कंप्लीट किया, तभी आपको जाकर पीजी में एडमिशन मिलेगा। अब यहाँ पर आपने टेंथ या ट्वेल्थ में से कुछ एक क्वार्टाइल वन के डिस्ट्रिक्ट से किया, कुछ एक अगर आपने क्वार्टाइल टू के डिस्ट्रिक्ट से किया, आपको क्वार्टाइल वन के बेनिफिट मिलेंगे और आपको तीन मार्क्स दिए जाएंगे। तीन मार्क्स मतलब आज के हिसाब से आपके बारह नंबर हो गए। अगर इसी तरह से यूजी आपने क्वार्टाइल वन से किया, अब यूजी तो एक ही है, या तो आप क्वार्टाइल वन से करेंगे या क्वार्टाइल टू से करेंगे या कहीं से नहीं करेंगे, इन दोनों में से नॉन क्वार्टाइल डिस्ट्रिक्ट से करेंगे तो आपको तीन मार्क्स मिलेंगे। तो यहां से आपको मैक्सिमम छह मार्क्स मिल सकते हैं। बात समझ में आया? अब यहाँ पे क्वार्टाइल टू डिस्ट्रिक्ट से हम बात करने वाले हैं, क्वार्टाइल टू डिस्ट्रिक्ट के बारे में। ये मैंने आपको बता दिया कि अगर टेंथ आपने क्वार्टाइल वन और अगर टेंथ अगर आपने क्वार्टाइल वन और ट्वेल्थ भी क्वार्टाइल वन से किया तब तो क्वार्टाइल वन का बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा। और मैंने आपको बताया कि दोनों में से कुछ एक भी क्वार्टाइल वन से किया और दूसरा अगर क्वार्टाइल टू से किया फिर भी क्वार्टाइल वन का बेनिफिट मिलेगा। दोनों क्वार्टाइल टू से किया तो क्वार्टाइल टू का बेनिफिट मिलेगा। और दोनों में से ध्यान में रखिएगा, दोनों में से कोई एक अगर आपने क्वार्टाइल वन से किया, टेंथ ट्वेल्थ की बात कर रहा हूँ, दोनों में से कोई एक, या तो टेंथ आपने क्वार्टाइल वन से किया या तो ट्वेल्थ आपने क्वार्टाइल वन से किया, राइट। और आपने बाकी एक जो बचा, जैसे एग्जाम्पल लेता हूं मेरा, ओके, अभिषेक मिश्रा, तो मान लीजिए मैंने क्वार्टाइल वन से अपनी टेंथ की पढ़ाई की और मैंने क्वार्टाइल टू से जो है अपनी ट्वेल्थ की पढ़ाई की, तो मुझे किसका बेनिफिट मिलेगा? क्वार्टाइल वन का। ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अगर मान लीजिए मैंने क्वार्टाइल वन से टेंथ की पढ़ाई की और मैंने नॉन क्वार्टाइल डिस्ट्रिक्ट से ट्वेल्थ की पढ़ाई की, वो क्वार्टाइल में आता ही नहीं था, ना क्वार्टाइल वन में ना क्वार्टाइल टू में, राइट। या मैं अदर वे अराउंड भी कह सकता हूँ कि अगर ट्वेल्थ की पढ़ाई मैंने क्वार्टाइल वन के डिस्ट्रिक्ट से की और टेंथ की पढ़ाई मैंने नॉन क्वार्टाइल डिस्ट्रिक्ट से की, तो अगर ऐसा कुछ मामला बनेगा कि क्वार्टाइल वन और प्लस एक आपका नॉन क्वार्टाइल, तो फिर क्या होगा? तब आपको फिर क्वार्टाइल के बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे, ध्यान में रखिएगा। Then you will not be given the benefit of quartile. तो ये आपको यहाँ जीरो मार्क्स मिल जाएगा। ओके, समझ में आया? जीरो आउट ऑफ थ्री, आपको कोई बेनिफिट नहीं होगा। इसी तरह से यूजी अगर मैंने नॉन क्वार्टाइल डिस्ट्रिक्ट से किया तब तो जीरो ही मिलेगा, अगर क्वार्टाइल वन से किया तब तीन मार्क्स मिलेंगे। अगर मैंने टेंथ की पढ़ाई क्वार्टाइल टू से की, ट्वेल्थ की पढ़ाई भी क्वार्टाइल टू से की, ओके, तब मुझे क्वार्टाइल टू के बेनिफिट्स मिलेंगे, राइट। और मुझे दो मार्क्स दिए जाएंगे। दो मार्क्स मतलब आज के हिसाब से आठ नंबर हो गए अभी के हिसाब से। बात समझ में आया? और मैंने अगर यूजी की पढ़ाई भी अगर क्वार्टाइल टू के डिस्ट्रिक्ट से की है तो भी मुझे दो नंबर मिलेंगे, और अगर मैंने क्वार्टाइल वन से किया है तब तो तीन नंबर मिलेगा, और अगर कहीं से नहीं किया, नॉन क्वार्टाइल से किया तो जीरो मिलेगा। तो यहाँ पे जो पिछड़े लोग हैं उनको मार्क्स मिल सकते हैं, अधिक से अधिक नंबर मिल सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे कितना मार्क्स मिल सकता है? यहाँ किसी बंदे को या तो छह मार्क्स मिल सकता है या तो किसी बंदे को जो है चार मार्क्स मिल सकता है, कम भी मिल सकता है, राइट। कुल मिला के डिपेंड करेगा कि आपने कौन सी पढ़ाई कहाँ से की है, ओके। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे अगर मैं कहूँ तो एक जेंडर का पॉइंट मिलता है, ये ट्रांसजेंडर को और फीमेल्स को मिलता है। अगर कोई महिला है, राइट, जो कि एसटी है, एससी है, ओबीसी है, राइट, या फिर पीडब्ल्यूडी से बिलोंग करती है, मतलब हैंडीकैप्ड सेक्शन से बिलोंग करती है, कोई भी महिला या ट्रांसजेंडर, वो क्वार्टाइल वन से हो या या क्वार्टाइल टू से हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको जो है सेवन deprivation points दिए जाएंगे। कितने deprivation points दिए जाएंगे? सेवन deprivation points दिए जाएंगे। बात समझ में आया? और कोई ऐसी महिला है जो कि अनरिजर्व्ड है, राइट, और ना क्वार्टाइल वन में है ना क्वार्टाइल टू में है, राइट, तो उसको पांच डिप्राइवेशन पॉइंट दिए जाएंगे। मतलब अगर कोई जनरल महिला भी है, अगर वो क्वार्टाइल में बिलोंग नहीं भी करती, ओके, तब उसको कितने मार्क्स दिए जाएंगे? तब उसको जनरल महिला को आपके पांच डिप्राइवेशन पॉइंट दिए जाएंगे, एक जनरल महिला को, राइट। अगर कोई जनरल महिला जो है, राइट, वो अगर क्वार्टाइल वन या क्वार्टाइल टू में अगर बिलोंग करती है तो उसको भी सात मार्क्स दिए जाएंगे। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है कि कोई एसटी महिला को सात नंबर दिए जाएंगे, ओबीसी को भी सात नंबर दिए जाएंगे, पीडब्ल्यूडी को भी सात नंबर दिए जाएंगे। क्वार्टाइल वन से हो क्वार्टाइल टू से हो, फर्क ही नहीं पड़ता, ओके। अगर कोई जनरल महिला भी है लेकिन अगर वो क्वार्टाइल वन या क्वार्टाइल टू से बिलोंग करती है तो उसको भी सात नंबर दिए जाएंगे, ध्यान रखिएगा। और कोई अगर जनरल महिला है जो क्वार्टाइल्स में बिलोंग नहीं भी करती तो भी उसको पांच डिप्राइवेशन पॉइंट दिए जाएंगे। और मैक्सिमम आपको ट्वेल्व डिप्राइवेशन पॉइंट दिए जा सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं मिलेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कोई एसटी जो है महिला है, ओके, तो उनको तो एसटी महिला इसके नाम पर सात पॉइंट मिला। अब मान लीजिए आप उन, अब मान लीजिए उन्होंने क्वार्टाइल वन से सब अपनी पढ़ाई की है, तो छह नंबर यहाँ से मिल जाएगा उनको, राइट, तीन और तीन। तो यहाँ पे इनको टोटल तेरह नहीं मिलेगा, इनको बारह आउट ऑफ बारह मिलेगा। बारह से ज्यादा आपको नंबर नहीं मिल सकते, ध्यान में रखिएगा, मैक्सिमम बारह डिप्राइवेशन पॉइंट आपको मिल सकते हैं, ओके। अब देखिए हम लोग हंड्रेड में से मार्क्स कैसे कैलकुलेट करेंगे और उसके बाद मैं कटऑफ जारी करूंगा, एक एक्सपेक्टेड कटऑफ, तो आपको बात समझ में आएगा, राइट। यहाँ पे समझिए, पहले मान लेते हैं कि अगर कोई जनरल कैंडिडेट है, ओके, कोई जनरल कैंडिडेट है, वो लड़का है, वो लाया 250, कितना मार्क्स लाया है? 250 मार्क्स लाया है, ओके। तो वो जो जनरल कैंडिडेट है जिसका 250 मार्क्स आया है, तो ये कहीं से क्वार्टाइल का बेनिफिट इसको नहीं मिल रहा है, राइट। ना ये क्वार्टाइल वन से पढ़ा ना टू से पढ़ा, कहीं से नहीं पढ़ा। ऊपर से ये एक पुरुष है, मेल है, तो इसको तो कोई क्वार्टाइल के अंक नहीं मिले, तो इसको बारह में से कितने मिल जाएंगे, बारह में से जीरो नंबर मिल जाएंगे, ध्यान में रखिएगा। बात समझ में आया? अब बारह में से जीरो मिलेंगे तो इसको अगर मैं टू फिफ्टी इसका मार्क्स कैलकुलेट करूंगा ना, तो ये मैं टू फिफ्टी कितने में से कैलकुलेट करूंगा, ये डिप्राइवेशन को लेके कैलकुलेट करूंगा, मैं two fifty out of three hundred नहीं कैलकुलेट करूंगा, ध्यान रखिएगा। मैं two fifty out of three hundred forty eight calculate करूंगा, तब जाके मुझे हंड्रेड में से JNU के कट ऑफ लिस्ट में कितना मार्क्स आएगा वो मुझे पता चलेगा। थ्री फोर्टी एट क्यों कैलकुलेट कर रहा हूँ ये समझिए। तो आपको तो तीन सौ मार्क्स तो सीयूईटी पीजी था टोटल, तो आप तो तीन सौ में से जो है ढाई सौ लेकर आए, राइट। और यहाँ पे बारह डिप्राइवेशन पॉइंट आपको मैक्सिमम मिल सकते थे, मतलब आपको यहाँ टोटल फोर्टी एट मार्क्स मिल सकते थे, बारह चौक अड़तालीस, फोर्टी एट मार्क्स मिल सकते थे, आपने फोर्टी एट में से जीरो स्कोर किया है, राइट। तो कुल मिला के आपको यहाँ पे फोर्टी एट ऐड करूंगा और यहाँ पे जीरो ऐड करूंगा, तो ये जाके आपका हंड्रेड में से मार्क्स आएगा, आप ध्यान में रखिएगा, ओके। ये जाके हंड्रेड में से मार्क्स आएगा। तो इसीलिए JNU में मैं हमेशा बोलता हूँ अपने बैचेस में कि JNU में स्कोर आपने कितना किया उससे फर्क नहीं पड़ता, डिप्राइवेशन पॉइंट एक बहुत बड़ा मुद्दा होता है JNU के एडमिशन में, ओके। तो इस बंदे को जो है लगभग सेवेंटी वन पॉइंट एट मार्क्स आएगा, जब ये मेरिट में जब इसका मार्क्स यहाँ दिखेगा एक कट ऑफ वाला, तो सेवेंटी वन पॉइंट एट इसका स्कोर लिखा हुआ रहेगा, लाइक इस तरह से इसका स्कोर कार्ड बनेगा। बात समझ पा रहे हैं? अब एग्जाम्पल लेते हैं किसी महिला का जो कि जनरल कैटेगरी की महिला थी, राइट, और वो भी कहीं से नहीं पढ़ी, कोई क्वार्टाइल से नहीं पढ़ी है, ओके, ध्यान में रखिए। तो कोई क्वार्टाइल से नहीं पढ़ी तो ढाई सौ मान लीजिए उनका भी आया था, लेकिन यहाँ पे प्लस में क्योंकि उनको पांच डिप्राइवेशन पॉइंट मिलेगा तो बीस नंबर यहाँ से मिल गया, तो इसके दो सौ सत्तर हो गए थ्री हंड्रेड फोर्टी एट से, और हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो इसको, परसेंट निकल आएगा, तो two hundred seventy divided by three hundred and forty eight, okay, तो इसके सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव मार्क्स आ गए हंड्रेड में से। इसी तरह से खेला पलटता है, ये मेरे साथ भी हो रखा है, राइट, अपने टाइम में, तो इसीलिए मुझे ड्यू में एडमिशन लेना पड़ा था। तो इस तरह से खेला पलटता है, हो सकता है कि आपके महिला मित्र का एडमिशन हो जाएगा, आपका नहीं हो पाएगा अगर इस तरह से आपका स्कोर रहा है क्वार्टाइल वन क्वार्टाइल टू। तो ये समझना एक बहुत बड़ी बात है। अब एग्जाम्पल लेते हैं एक जनरल महिला का। आप लोग अपना डिप्राइवेशन काउंट कर सकते हैं, ट्वेल्व तक काउंट कर सकते हैं, ट्वेल्व से ज़्यादा मत जाइएगा, ओके। अब हम एक ओबीसी भाई का एग्जाम्पल लेते हैं। ये ओबीसी भाई जो है इनका टू हंड्रेड टेन मार्क्स आया सीयूटी पीजी में तीन सौ में से।
प्लस में ये ओबीसी भाई जो हमारे हैं, इनको तो कोई महिला वाला डिप्राइवेशन मिलेगा नहीं, लेकिन ये क्वार्टाइल 2 से बिलोंग करते थे, इन्होंने टेंथ की ट्वेल्थ की पढ़ाई और साथ ही साथ ग्रेजुएशन भी वहीं से किया, तो इनको 4 नंबर का बेनिफिट, लाइक 4 क्वेश्चन का बेनिफिट मिला। तो 4 क्वेश्चन मैंने चार चौका 16 नंबर हो गया, 16 आउट ऑफ 48। तो इनका जब मैं मार्क्स जोड़ूंगा तो इसको मैं जोड़ूंगा आपका 226, ओके, 226, राइट, डिवाइडेड बाय मैं करूंगा 348, तो इसका 64.9 के आसपास में मार्क्स आएगा। ओके, मतलब 65 के आसपास में मार्क्स आएगा। तो ऐसे जोड़ा जाता है। आप अपने सीयूईटी पीजी के स्कोर्स लिख लें, आपके कितने जो भी आपके स्कोर है, मान लीजिए 230 है तो उसको आप लिख लें आउट ऑफ 300। अब यहाँ पे प्लस करें और 48 यहाँ पे नीचे में लिख लें। अब यहाँ पे अपना डिप्राइवेशन जोड़ लें कि आपको कितना डिप्राइवेशन मिल रहा है, राइट। अगर कुछ नहीं मिल रहा है तब तो कुछ नहीं मिलेगा आपको। कितना डिप्राइवेशन मिल रहा है, अगर आप एक बॉय हैं और आप क्वार्टाइल 1 वाले अगर बेनिफिट को क्लेम कर रहे हैं तो आपको 6 नंबर मिलेगा, राइट। 6 नंबर मिलेगा तो उसको 4 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, जितना भी डिप्राइवेशन का आएगा डिप्राइवेशन पॉइंट टाइम्स 4 कर लेंगे आप, ओके। अब इसको ऐड कर लेंगे तो आपका फॉर्मूला बनेगा 230 plus deprivation point, deprivation point times 4 divided by 348 times 100। ये करेंगे तो आपको 100 में से कितना मार्क्स आएगा आपके मेरिट में ये मालूम लग जाएगा। तो इस तरह से डिप्राइवेशन पॉइंट JNU में काम करता है, ध्यान रखिएगा। तो कभी-कभी होता क्या है, जो कम मार्क्स लाता है उसको भी मिल जाता है JNU, जो ज़्यादा लाता है उसको भी मिल जाता है। इसीलिए मेरे से सब कहते हैं कि सर आप बीएचयू के लिए गारंटी देते हैं अपने CUET PG political science batches में, डीयू के लिए गारंटी देते हैं, एचसीयू के लिए, JNU के लिए क्यों नहीं गारंटी देते? इसलिए JNU के लिए गारंटी नहीं देता। I hope आपको बात समझ में आ गया होगा कि कोई भी बाजी मार सकता है। Okay, so this is how it works. और अगर आप सीयूईटी पीजी 2025 के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं पॉलिटिकल साइंस के लिए, then you are at the right place. हमारे सीयूईटी पीजी बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको डिटेल्स दे देता हूँ सीयूईटी पीजी बैचेस का। आप हमारे वेबसाइट PADHO TO AISE पर जा सकते हैं, आप डिटेल्स ले सकते हैं। हमारा जो कोर्स है ये रिकॉर्डेड प्लस लाइव है, आपको रिकॉर्डेड सभी कॉन्सेप्ट लेक्चर्स देखने को मिलेंगे और उसके बाद लाइव लेक्चर्स में हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और एसएयू के लिए, साउथ एशियन यूनिवर्सिटीज़ के लिए कुछ लेक्चर्स को हम लोग कंप्लीट करेंगे। आपको PADHO TO AISE जो है आपको लिख लेना है अपने गूगल पे। आप जब PADHO TO AISE लिखेंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको PADHO TO AISE का वेबसाइट आ जाएगा। और इस PADHO TO AISE के वेबसाइट में हमारे यहाँ से बहुत सारे स्टूडेंट सफल होते हैं हर एक साल JNU, DU और BHU तमाम इंस्टीट्यूशंस के लिए। अब यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे सीयूईटी पीजी 2025 ऑनलाइन कोर्स पे क्लिक कर सकते हैं। ये हमारे कोर्स का रिव्यू है, ये आप अगर लेक्चर पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा ये वीडियो के बाद की कोर्स में आपको क्या मिलने वाला है और यहाँ पे नीचे क्या-क्या मैंने कवर किया है और क्या कवर करूँगा, तमाम चीज़ें इसमें बताया हुआ है। आप यही समझिए कि आपने 3 साल में जितना नहीं सीखा अपने ग्रेजुएशन में और आगे भी जो 5 साल में नहीं सीखेंगे, आप इस कोर्स में छः महीने में सीख जाएंगे, इसकी मैं गारंटी दे सकता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। I hope आपको कैसे JNU काम करते हैं, इसका डिप्राइवेशन पॉइंट कैसे काम करता है, आपको इसका एक रफ आइडिया लग गया होगा। रफ आइडिया क्या, मैंने पूरा ही आइडिया दे दिया। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका दिन शुभ हो।